uttarakhand police को लेकर एक बड़ी खबर सामने आ रही है। ब्लू टिक वाले uttarakhand police के फेसबुक पेज पर जब अचानक से अश्लील फोटो अपलोड हो गई तो हड़कंप मच गया। करीब तीन मिनट तक प्रोफाइल पर अश्लील फोटो लगी रही। इस पर लोगों ने तरह-तरह के कमेंट करने शुरू कर दिए। बता दें, तीन सौ तिरपन हजार फॉलोअर्स इस आईडी पर हैं और 40 लोगों को फॉलो किया गया है। लोगों को इंटरनेट मीडिया के माध्यम से जागरूक करने के लिए पुलिस ने इस पेज को सक्रिय किया है और दोपहर बारह बजकर पचपन मिनट पर इस पेज की प्रोफाइल पर एक महिला की अर्धनग्न फोटो लग गई, जो करीब बारह बजकर अट्ठावन मिनट तक रही। अश्लील फोटो देख पेज से जुड़े लोगों ने पुलिस के लिए कई अमर्यादित कमेंट करने शुरू कर दिए। लोगों ने कमेंट्स कर अपनी सुरक्षा की गुहार लगाई है। यूजर्स का कहना है कि बताओ इनका पेज हैक हो गया है और लोगों ने ये भी लिखा है कि सोए मत रहो, पूरा उत्तराखंड आपके भरोसे है, ऐसे कैसे चलेगा, नहीं हो पा रहा है तो अच्छी ट्रेनिंग ले लो कहीं से। तीसरे यूजर ने लिखा, क्या सर जी uttarakhand police का पेज भी सुरक्षित नहीं है तो आम जनता का क्या होगा। खैर, ये तो फेसबुक यूजर्स का कहना था। अब पुलिस का कहना है कि uttarakhand police के आधिकारिक फेसबुक पेज को किसी ने हैक कर डाला। बताया जा रहा है कि पासवर्ड और लॉगिन आईडी हासिल कर साइबर अपराधियों ने राज्य पुलिस के आधिकारिक एफबी की डिस्प्ले पिक्चर बदल दी थी। उसके स्थान पर साइबर अपराधियों ने युवती का अश्लील फोटो अपलोड कर दिया। पुलिस के फेसबुक पेज पर अश्लील फोटो अपलोड होते ही कमेंट्स आने लगे। सूचना मिलते ही आनन फानन में पुलिस ने फोटो चेंज की। uttarakhand police का आधिकारिक फेसबुक पेज हैक होने से हड़कंप मचा हुआ है। बताया जा रहा है कि स्पेशल टास्क फोर्स और साइबर सेल मामले की जांच में जुटी है। ऐसा पहली बार हुआ है जब साइबर अपराधियों ने राज्य पुलिस की फेसबुक आईडी हैक कर दी है। वहीं डीजीपी अशोक कुमार का इस मामले में कहना है कि फेसबुक पेज की प्रोफाइल चेंज कर दी, संभवतः साइबर अपराधियों ने यह हरकत की है और इसकी पूरी जांच कराई जा रही है। अब ये पेज हैक हुआ है या गलती से किसी ने प्रोफाइल अपलोड की है, ये तो जांच का विषय है। बताते चले, इससे पहले भी कई पुलिस अधिकारियों के आधिकारिक फेसबुक पेज हैक हो चुके हैं। तो क्या है आपकी राय इस खबर को लेकर, कमेंट कर कर जरूर बताएं। और इसी तरह हर लेटेस्ट खबर को देखने के लिए हमारे चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। और हाँ, बेल आइकन दबाना बिल्कुल ना भूलें।